अगर आपके पास नहीं जा सकते हैं तो आपको दीप दाल करना पड़ेगा को एक चाहिए लोग ऐसा पात्र चाहिए इसमें डालने के लिए आपको चाहिए थोड़ा से रिखें गंगा जले इसके बूंड डालने के पाद इसमें हम डाल देंगे आपको एक रूप दो या एक के सिकह का और डालते हैं फिर ले लेंगे हम जल तो यह हमारा गंगा जी है हमबन के देजर द्यार हो जाएँगी तो देखेंगे जितनों से कुछ पाईं डाल सकते हैं फिर डाल देंगे वोपर से कुछ पूश कर शकूश पर कि पुष्क डालने के बाद थोड़े आप बीना तूटे होगे पुष्क डाल दे अब थोड़ी सी गुलाब की पतियां अब बाद में देखेंगे कितना सुनर लाएगा जब आप इसे देखेंगे बहुत सुन्दर लगता है यह देखें तो देखें हमने ऐसा कर लिया थोड़ा बहुत अब यह देखें हमने बनाए थे दीए आप देखेंगे मैं अब इसे जहां जहां को रखने हैं उधर अब इन दीयों को रखते जाएं एक यहां रख देंगे एक दिया हम यहां रख देंगे एक दिया हम यहां रख देंगे एक दिया हम यहां रख देंगे यह दिया यहां रख देंगे देखें इसका सबिते हमें पत्तों से बनाए था थोड़ी से पूल थोड़े फूल इसमें भी डाल देंगे हम और हम थोड़े और फूल भी डाल सकते हैं अब आप जित्ते फूल डाल दें फिर हमें चाहिए बत्ती आप जित्ते भी दिया उत्ते बत्ती ले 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 एक बत्ती डाल ले अब इसपे एक बत्ती डाल सकते हैं देखे जैसे इसको अब निकाल दे आपको एसे करके सारे बत्तियों को डाल देना है तो अब हम बत्ति डालने बद अपनी गंगा में हैं इनका पूजन करेंगे सबसे पहले हम दगाएंगे रोली तो चोटे सी बत्ति में बदर में आप से तब में कर सकते हैं आप वह से तबनी जिसमें कपड़े होते हैं वह से परियोग नहीं करना है फिर हम लगा देंगे चल्दन हाँ थोड़ा चल्दन लगा दें फिर लगा देंगे थोड़े से और हमाइज गंगा देहें उनको सजा देंगे एक तरस यहीं है कि हमें सजा आना है देखिए पुछ दीओं में जो है तो आयेगा है क्योंकि हमने पत्तों से बनाए तो इसमें पानी तो आना ही होगा, आएगा ही तो अच्छे से हम सभी को कर लेंगे फिर हम लेंगे माचिस माचिस हम सभी को जला लेंगे तो यह देखिए पूरे दीप है वहमने जला लिए किस प्रकार से सभी दीपों को और कितना प्यारा लग एक हमने घर पी असान तरीके से अपनी गंगा जी बना दिये आदा पूझा के पास महीं आपने ते देखें, तो आपको ऐसी गंगा जी बनाना हो और ऐसी पूझन करना घर पर जबाप अब आपको गंगा जी मा मिल पाई तो यह था आप सभी को जय माता दी